प्रेंड अब देखिए इस तरह से डिजाइन बनाएंगे हम चार हमने बटन पट्टी के लिए बनाया है इसके बाद हमने दो स्लाइए हमने प्लेन क्रीम कलर की बनाई है देखिए 80 पंदे हमारे टोटल है तो 50 पंदों के हम पहले एक स्लाई है उल्टी सीधी एक पंदों की और दो स्लाइएं फिर हम क्रीम कलर रिकल गाएंगे एटी पंदों की देखे किस तरह से करेंगे यह देखे पर 70 पंदे हमने ब्लैक कलर के यहां तक बना लिया तीस पंदे छोड़ दिये तो यहां से पीछे मुड़ेंगे हम और इन 50 पंदों को सीधा ही बनाएंगे इस तरह से सीधा बनाते हुए फिर क्रीम कलर की पूरी स्लाइए उपातक बनाएंगे की Japanese अीव से पंद्धस जनयों है युज देकी इसका गेरहा कंप्लीट और बटन पट्टी की दो धर्यामयने इसको इसको इसकी बना लीन तो देखे इस तरह से वनके लिए उसакс प्रहस का गेरहा है अब देखिए हमने बटन होल बनाना है लास्ट होल में तो देखिए किस तरह से बनाएंगे हम पहला पंदा उतारा धागा आगे करा अब देखिए पांच पंदे हम सीधे बनाएंगे दो तीन चार पांच पंदे बना लिए जाली बनाई दो पंदे का एक बनाएंगे अब पंदरा पंदे बनाएंगे दो तीन चार पांच छे आठ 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 नो दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा पंदरा फिर जाली बनाएंगे और दो पंदे का एक कर देंगे अब फिर पंदरा फंदे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस घ्यारा बारा तेरा जोड़ा अरे पंदरा फिर जाली बनाई दो पंदे का आठ पंदे का आठ पंदे अगे एक बनाए फिर से पंदरा फंदे चेट, साथ, आठ, नौर, दस, ग्यारा, बारा, एरा, चोदा, और फंदरा, फिर जाली बनाए और दो फंदे का एक कर दिया, फिर से पंदरा फंदे बनाएंगे, दो, तिन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नौर, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, फिर जाली और दो फंदे का एक, एक, दो, तिन, चार, पांच फंदे, उल्टे, इसके बाद उल्टी सलाई, हम पूरी उल्टी बगाएंगे, इसके बाद ये धारी फ्रेंड और बनाएंगे, हम फिर फंदे बंद करेंगे, तो मैं एक धारी बना लेती फिर फंदे बंद करना बताऊंगे, किस तरह से हमने फंदे बंद करने है, अब देखिए फ्रेंड, एक धारी बनाने के बाद उल्टी सलाईवे ने इस साइड लगा लिया है, अब हम फंदे बंद करेंगे, तो देखिए किस तरह से करेंगे, एक फंदा बनाया, और पीछे वड़ा हुप इसके ऊपार से उतार ज़्याय में लाज सभी फंदों को बंद करेंगे कि न ह मिउनको जादा टाइट बंद करेंगे ना जादा क्वेश बंद करेंगे लास तक zabी खंदों को मिभल मिफं आंए झाल झाल इस तरह से हमारे फंदे बंद हो गई और यह बटन पट्टी हमारी रेडी हो गई तो मैं लास टक बंद कर लेते हूं इसको अब फ्रेंड देखिए यह बटन पट्टी के नीचे वला और जो हमने डिजाइन बनाया है इसके फाइड वाला कोने वला तो ब्लै कलर यहां रहा ग यह प्रिल लगाएंगे हम इसमें फ्रोक में और इस तीन बनाये एक दो छोड़के पीसरे पर फिर वैसे ही एक दो तीन बनाये अब यहां इंपर तीन डवल क्रोश्य अब रहेंगे एक दो और एक तीन अब एक दो छोड़के तीसरे पर इससे एक दो तीन कि दो और इस तीन डवल क्रोश्य अबनाये से दो छोड़ेंगे एक दो और फिर तीसरे पर इस तरह से देखिए सारी जगा हम प्रिल कर देंगे क्रोप का नीचे वाला पार्ट है कि दो अब एक दो छोड़के यह से तीसरे नंबर पर वैसे ही एक दो तीन चेन मनाके यहां से लेके पूरे प्रॉब के घेरे पर एक बटन पट्टी से लेके दूसरी बटन पट्टी तक इसको इसी तरह से लगा के आँगे तो यह फ्रील लगा लेते हैं मैं पूरे में फिर हम बाद जुमेवी यही डिजाइन बनाएंगे देखिए अब फ्रेंट देखिए यह मेरी फ्रॉब कंप्लेट हो चुकिया देखिए इस तरह से डिजाइन आया है यह देखिए यहां से उपर तक इस तरह से बन गया है देखिए मै ने बटन पट्टी कि करें पीस फंदे डाल रख़ी है गनए इस पर बीसंदे यहां पीछ जॉयंट करेंगे यह हमारी के जॉयंट करणें यहां पर सब्सक्तिय जॉयंट करेंगे lei अगर आप अलग बनाना चाहते हो तो अलग भी बना सकते हो इसको देखिए पर इन दो का एक कर देंगे इस तरह से अब पूरी स्लाई सीधी बना देंगे नीचे तक 20 फंदो को सीधा बना देंगे दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, सोला, सत्रा, अठारा, उनिस, पारे, बीस, अब हम ब्लै कलर लगाएंगे नीचे साइड से, तो देखिए अब हम दस पंदे ब्लै कलर के बनाएंगे, पहले दस बनाएंगे, फिर पंद्रा बनाएंगे, फिर दस बनाएंगे, देखिए दो, तीन, चार, पान, चे साथ आठ नौ दस अब यहीं से पल्टेंगे और पूरी स्लाई सीधी बना देंगे दस बंदों के दो तेन चाथ पांक छे साथ आठ नौ और दस अब हम दूसरे कलर से पूरे बीस पंदे बनाएंगे इसी कलर से दो तेन चाथ पांक छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ तन्वरा सोला सत्रा अठारा अनिस और बीसवा पंदा और एक यहां से उठाएंगे एक पंदा छोड़के एक पंदा अगले वाला उठाना है तो कि एक सीधी स्लाई हमारी नीचे के तरफ जा रही है उसका फंदा बढ़ रहा है तो हमने एक फंदा छोड़के दूसरे वाले फंदे पे इस तरह से जॉइंट करना है अब पूरिश लाई हम नीचे सीधी लेके आएंगे जचे हम लेके इस तरह से एक पहुआ है अब हम ब्लैक कलर से पहले हमने दस बनाए अब हम पंदरा बंदे बनाएंगे इस तरह से दो तेन चार पाट छे साथ आठ नौट दस ब्यारा बारा तेरा चौदा और पंदरा और इसको नेचे लेकर जाएंगे इसी तरह से पंदरा बंदा हो आगे बाले नहीं बनाएंगे हम जब हम दूसरा कलर लगाएंगे तब हम आगे बाले बंदे बनाएंगे अब यहां से पिछे मरेंगे और दूसरे कलर से सबी खंदों को उबर तक बना देंगे रिष डो में जो आगे मैं पिछे मुंद व्राओंगे हम आगे मुंदों को आगे मैं एकर जाएंगे ओड्रत और ये उल्टे साइड से ये वाला पंदा छोड़के आगे वाले पे हम इस तरह से इसको जोड़ देंगे और पूरी स्लाई नीचे को इसी कलर के लेके जाएंगे अब फिर से हम ब्लैक कलर के दस फंदे बनाएंगे दो तिन चार पांट छे साइड पांट नो और दस अब इनी दस वालो को नीचे तिन चार पांट छे साइड आठ नो दस अब हम फ्रेंट चार स्लाई यां देखिए चार स्लाई यां इस वाले कलर के लगाएंगे पहले हमने तीन ही डिजाइन हमारा कंप्लेट हो गया देखिए तीन अब हम बीच के चार स्लाई यां इस दूसरे कलर से लगाएंगे और चार स्लाई यां लगाने के बार फिर से हमने दुबारा यही डिजाइन स्टार्ट करन बनाने हैं फिर पंदरा बनाने हैं और फिर दस बनाने हैं देखिए अब सभी फंदों को मुपर तक इन चार्स लाइयों में उपर तक बनाएंगे इस तरह से इस वाले फंदे को लेके एक फंदा यह देखिए यह दिख रहा है एक छोड़ना है और आगे वाले पेसको जोड़ना है अब इसी तरह से हमें एक स्लाइल लगाए तीन और लगाएंगे इसी कलर की और देखिए कितने एक दू तीन चार पांच इसी तरह से आप इस वाले पे बना लिजी और फिर जो फ्रेल मैंने बनाना बताया इस पे नीचे गेरे पे इसा तरह से आप इस पर फ्रिल लगा लीजिए और इस तरह से आपकी बेबी स्वाटर रेडी हो जाएगी बहुत ही इजी है बनाने में भी और बहुत ही सुन्दर लगती है देखने में भी इस तरह से बनके आई है तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करन मेरी चानल को थेंग क्यू आए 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 आए